हेलो दोस्तों, नमस्ते, सुप्रभात, जय Shri Krishna, Radhe Radhe, my soul family, my viewers, my subscribers, God bless you. आप सब स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपने लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। डियर, अभी का जो मैं वीडियो लेकर आई हुई है आपके पार्टनर की ट्रू फीलिंग्स, उनकी करेंट एनर्जी, उनका मैसेज आपके लिए। बिल्कुल पॉजिटिव हो जाइए और अपने इंटेंशन को बिल्कुल पॉजिटिव रखिए। देखिए, इस वक्त मैं समझ सकती हूँ मेरे बहुत व्यूवर्स दर्द पेन से गुजर रहे हैं, उन आपको समझ में नहीं आ रहा है, तो ये आप समझ लीजिए कि जिस तरह से चैनल मैसेज आ रहा है डिवाइन यूनिवर्स की तरफ से, तो इस वक्त आपके पर्सन की जो एनर्जी है बहुत उतार चढ़ाव की है। आपकी फीलिंग्स स्ट्रांग है, ठीक है, बट सिचुएशन ऐसी आ जा रही है जहाँ वो कहीं ना कहीं अपनी लाइफ से, अपनी फैमिली से वो फाइट कर रहे हैं, मतलब मेंटली ये कहीं ना कहीं बैलेंस नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन आपके लिए ट्रू फीलिंग्स है, ठीक है। तो ये पर्सन आपको बेहद प्यार करते हैं, अनकंडीशनल लव करते हैं, लेकिन यहाँ पे है कि पहले आपको खुद पर फोकस करना है। जब आप खुद पर फोकस करते हो तो आप अपने एनर्जी से, अपने ऑरा से अपने पार्टनर को अपने तरफ अट्रैक्ट करते हो और उनको वो फीलिंग्स, वो मैसेज देते हो जो वो समझ पाते हैं। क्योंकि अगर आप सोलमेट जर्नी, ट्विन जर्नी में हो या फिर नहीं भी एक स्पिरिचुअल कनेक्शन आपके पर्सन से है, तो यहाँ पे हमेशा याद रखिएगा कि आपकी स्ट्रेंथ, आपकी पावर, आपकी एनर्जी से भी उनकी एनर्जी है, उनकी स्ट्रेंथ है। इतना आप याद रखोगे। जहाँ आप उनको टॉर्चर करो, मेंटली कुछ बोलते रहोगे, अगर पॉजिटिव आप भेजोगे तो पॉजिटिव एनर्जी जाएगी, निगेटिव भेजोगे तो निगेटिव जाएगी। तो ये सिर्फ उनको ब्लेम ना करें, पहले खुद को देखें कि आप ठीक है, उन्होंने अगर ऐसा किया है, आपके साथ धोखा और चीटिंग की है, तो प्लीज मैं, हाँ, जब आप कह रहे हो कि मैं उसे एक्सेप्ट नहीं करूँगा या नहीं करूँगी, फिर आप उनके पीछे जा रहे हो ना, आपने खुद से पूछा कि आप उनके पीछे क्यों इतना पागल हो, क्यों उनके बारे में सोचते हो, तो ये बात अपने अंतर आत्मा से पूछिए कि कौन सा रीजन है, क्यों इस पर्सन से आप दूर नहीं जा पा रहे हो। इस बात को, इन बातों को गांठ बांधिए और उनको ब्लेम जो कर रहे हो पहले अंदर की कमी को ढाकिए और ढूंढिए कि मैं उनके पीछे क्यों भाग रही हूँ, क्यों गुस्सा भी करती हूँ, प्यार भी करती हूँ, चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो, फिर भी मैं उनके पीछे इतना क्यों ज्यादा एनर्जी वेस्ट कर रही हूँ, क्यों उसके बारे में इतना सोचती हूँ। जब आप इतना सोचोगे तो आप कम से कम इतना तो समझ जाओगे कि आपकी एनर्जी हाई पावर की है, डिवाइनली गाइडेड हो, और आपको गाइडेंस मिलना शुरू हो जाएगा डियर। तो उनके लाइफ में जो सिचुएशन है, ठीक है, उनको ऐसा लग रहा है कि उन्होंने आपको धोखा चीट दिया है, तो कहीं ना कहीं जब आप सेल्फ लव करते हो, खुद पर फोकस करते हो, तब जाके उन्हें एहसास होता है कि मैंने क्या खोया है। तो ये सब डिवाइन की प्लानिंग होती है, हर चीज डिवाइनिंग टाइम पर होता है। ये एनर्जी है, एनर्जी हर वक्त हर सेकेंड चेंज होती है, ठीक है। लेकिन जो मेरा वीडियो आप देखते हो हमेशा ये Timeless रीडिंग होती है। अगर ये वीडियो आपको बार बार आपके सामने ये आ रहा है, मेरे चैनल का कोई भी वीडियो बार बार वो वीडियो आपके सामने आ रहा है और आपका इंट्यूशन बोल रहा है कि कुछ बात है, उस वीडियो को आप जरूर देख लें। अगर ये मैच नहीं होता है तो दूसरा वीडियो आपके सामने जो आ रहा है उसको आप देख लीजिए, क्योंकि कभी-कभी ऐसा भी होता है कि वो वीडियो बार-बार जो आ रहा है जैसे रेत की भविष्यवाणी हो गई, क्रिस्टल एनर्जी अपडेट हो गई, टैरो कार्ड हो गया, फिर ये लेटर हो गया, तो कोई भी जो आ रहा है उसको आप फॉलो कीजिए, आपको हंड्रेड परसेंट उनका मैसेज आपको मिल जाएगा, कंफ्यूजन दूर हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए देखती हूँ हम्म, क्या कुछ है उनकी ट्रू इंटेंशन, ट्रू फीलिंग्स। चलिए एंजल्स गाइड करे, डिवाइन गाइड करे, ऑल आर्केंजल्स गाइड करे, दिव्य शक्ति गाइड करे, ऑल आर्केंजल्स गाइड करे, माता रानी गाइड करे, स्पिरिट गाइड मास्टर गाइड करे, राधा रानी राधा रानी राधा रानी गाइड करे। चलिए देखती हूँ क्या कुछ आया। देखिए डियर, ओवर थिंकिंग कह रहे हो क्या कुछ नहीं चल रहा है इनके लाइफ में, सिचुएशन ऐसी है तो आपको नहीं पाकर, पहले तो ऐसे नहीं थे, ठीक है, पहले तो ऐसे नहीं थे। अगर इनके लाइफ में ऑप्शन भी रहे हैं या मैरिड भी रहे हैं तो भी ये पर्सन कहीं ना कहीं आपको लेकर उनको अलग सा ही एहसास फील होता है, ठीक है। कॉल मैसेज ट्रैवलिंग की एनर्जी आई है डियर, आपको ये सेक्सी बोले ब्यूटीफुल, ठीक है ना, नींद नहीं आती है, ये खुश नहीं है डियर, मैंने बोला ना ये पर्सन खुश नहीं है, लेकिन आपके लिए बहुत पैशनेट है, सोलमेट हो आप, मैंने बोला एक दूसरे के सोलमेट हो, आपके साथ एंजॉय करना चाहते हैं, कुछ पल कुछ खुशी के बिताना चाहते हैं। ओवर थिंकिंग इसलिए कर रहे हैं कि कुछ पास्ट में आपने जो पल दिए हैं, जो खुशियां दी है, जो टाइम दिया है, जो आपने टाइम स्पेंड किया है, जो आपने पैम्पर और प्यार किया है, उस जॉय को, उस खुशी को फिर से ये ढूंढ रहे हैं और फिर से अपने लाइफ में ये लाना चाहते हैं, ठीक है। वाह, बच गया। Third party, I miss you. Third party का प्रॉब्लम तो बहुत जोरों शोरों से चल रहा है डियर, ठीक है, लेकिन आपके लिए बहुत चाहते हैं, बहुत अट्रैक्शन है, बहुत फील कर रहे हैं आपको डियर। देखिए कह रहे हैं हमेशा इधर फाइटिंग हो रही है, लगभग मुझे इधर लगातार मैं देख पा रही हूँ आपके पर्सन एकदम से लाइफ में बहुत उलझ कर रह गए। एक ऐसा दिन नहीं जा रहा है कि इनके लाइफ में फाइटिंग ना हो रही हो, ठीक है। एक दिन ऐसा ना जा रहा हो कि एक दिन ये फाइटिंग से बच रहे हो। हर पल हर समय खुद से, लाइफ से, फैमिली से, रिस्पॉन्सिबिलिटी से, थर्ड पार्टी से फाइटिंग हो ही रही है डियर लगातार। वो सिर्फ चाहते हैं आपको मैरिज करना चाहते हैं, आप आपके साथ लाइफ बिताना चाहते हैं, आपके साथ आपके साथ न्यू स्टार्ट चाहते हैं, फिर से आपके साथ रहना चाहते हैं, तो हस्बैंड वाइफ भी हो सकते हैं, लेकिन तीसरा कह रहा है बिल्कुल नहीं। तो इनकी भी मजबूरी को समझें। ये गाना है ना dear, complete, I am sorry. देखिए आपको कह रहे हैं आपको जस्टिस देंगे, ठीक है, आपको कमिटमेंट देंगे, मैरिज करेंगे, बस थोड़ा सा इनको समझ लीजिए और जान लीजिए। ये आपको वेट कराना चाहते हैं, आपको खोना नहीं चाहते हैं, आप उनके हमदर्द हो, आप उनके हीलर हो, ये कहना चाहते हैं। सेलिब्रेशन, देखिए बहुत लोग के लाइफ में सेलिब्रेशन आ रहा है, वो आपको कमिटमेंट भी देंगे, मिलना भी चाह रहे हैं, चाहत भी बढ़ रही है, आप उनकी लाइफ हो, किस करना चाहते हैं। बहुत प्यार कहा ना, उस मोमेंट को ये बार बार याद कर रहे हैं और खुद को हील करते खुश रहते हैं। करियर पर फोकस है। देखिए मैं गाना एक आ रहा है डियर, चैनल सॉन्ग आ रहा है, मैं गाती हूँ।
देखिए क्या चल रहा है उनके लाइफ में। आपको लगता है वो आपसे झूठ बोलते हैं। कभी कभी वो खुद को कंट्रोल करते सच्चाई इसलिए छुपाते हैं कि अगर आपसे सच्चाई नहीं छुपाया जाए तो आप उनको परेशान करोगे, ठीक है? और वो नहीं चाहते, वो पीस और शांति ढूंढते हैं, बैलेंस करने की कोशिश करते हैं। जब आप उनकी काउंटर पार्ट हो, आप नहीं समझोगे तो फिर कैसे होगा, ठीक है? तो चैनल सॉन्ग आ रहा डियर, मैं गा देती हूँ। तुम बिन जाऊँ कहाँ के दुनिया में आके, गाना। चाह सनम तुमको चाह के तुम बिन जाऊँ कहाँ, रह भी सकोगे तुम कैसे, हो के मुझसे जुदा ढल जाएँगी दीवारें। ये गाना बहुत ही अच्छा है, ट्रू फीलिंग्स है, जन्मों का रिश्ता है, क्योंकि काउंटर पार्ट की एनर्जी आ चुकी है, सोलमेट की एनर्जी आ चुकी है, तो ये पर्सन की दिल की आवाजें छूने वाली है डियर। कोई अगर इस पर्सन को समझ सके, इनके फीलिंग्स को, इनके अंतरात्मा की जो आवाज है, तो अगर आप हील हो गए हो तो हंड्रेड परसेंट उनकी दिल की आवाज को आप सुन रहे होंगे। रह भी सकोगे तुम कैसे हो के मुझसे जुदा, ढल जाएँगी दीवारें। ओ my God. तो ये जो इमोशनल गाना है, एक अटैचमेंट है पास्ट लाइफ का, एक कनेक्शन का, मतलब इनके लाइफ में ये गाना आप सुनोगे तो आपको एहसास होगा कि इस गाना में ये भी है कि लाखों हजारों इनके लाइफ में आए हैं, गए हैं, बट आप हो जो आप हो, आपको खुद से दूर जाने नहीं देंगे डियर। ओ एम जी, ये मैसेज जो है डियर, इसके सामने सबसे बड़ा सॉन्ग ही देखो आप, ये सॉन्ग ही चैनल सॉन्ग है आपके पार्टनर की तरफ से। ओवर थिंकिंग ये पर्सन कर रहा है, है ना, आपके साथ रहना चाहता है, आपके साथ फ्यूचर देख रहा है, लेकिन ये आपका ख्याल भी रखना चाहता है। जो भी है, मेल है फीमेल, आपके लिए बहुत पैशनेट है ये पर्सन, ठीक है। और देखिए ये इमोशनल होकर कहीं ना कहीं ये पर्सन ओवर थिंकिंग करते हुए पीस और शांति ना मिलने की वजह से ये पर्सन इमोशनल होकर कहीं ना कहीं मिस करते हुए ये रात भर सोते नहीं है डियर। और ये बहुत से व्यूवर्स के पार्टनर, पार्टनर जो है वो रोते भी हैं, ठीक है। आपके फोटो को देखना, मिस करना, बातें करना, आपकी वॉइस को सुनना, आपकी फोटो को जूम कर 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 देखना, आपके आईज को, आपकी लिप को, आपकी बातें को, आपके हेयर को, आपके अंदाज को, हर पल को इमेजिन करना, फील करना और करवटें बदलना, उस पल उस मोमेंट को याद करना और मिस करना। लेकिन क्या करें, कंट्रोल कर रहे हैं। वो आपका जो ड्रेस पहनना, फिगर मेंटेन, फिगर को आपको देखना, मतलब आपका जो स्टाइल है उसको, उसके बारे में सोचना, आपके बोलने का अंदाज, हर कुछ उनको याद आ रहा है, लेकिन चाहते बढ़ भी रही है, लेकिन क्या करें? कहना चाहते एक तो पेरेंट्स, एक से टॉक्सिक रिलेशनशिप, कुछ के लिए पेरेंट्स इशू है और किसी के लिए टॉक्सिक रिलेशनशिप है, जहाँ वो बहुत ही परेशान है, जहाँ उनको पीस और शांति बिल्कुल नहीं मिल रही है, ठीक है? तो ये आपके सोलमेट है, लेकिन इनके इनके अंदर जो दर्द है, जो पेन है, वो सिर्फ़ इस वक्त जो हीलिंग आपने अगर की होगी मेरे व्यूवर्स आपने, तो आप अपने पार्टनर की एनर्जी को आप पिक कर सकते हो, या अपने इंट्यूशन को फॉलो कर सकते हो, या फिर उनके थ्रू कोई मैसेज आ रहा है डिवाइन की तरफ़ से, चैनल मैसेज कोई आ रहा हो, या फिर आपको सपने में कुछ आ रहे हैं, तो ये पर्सन आपको इस तरह भी <clears throat> आपको फील कर रहे हैं जो आप फील करते हो। तो यहाँ पे मुझे लग रहा है डियर ये पर्सन आपसे कम्युनिकेशन बिल्कुल करना चाह रहे हैं। ट्रैवल सबसे बड़ा क्या ट्रैवल और सेलिब्रेशन की एनर्जी आई है, तो ये आपके साथ वक्त बिताना चाहते हैं, सेलिब्रेट करना चाहते हैं, जॉय करना चाहते हैं, उस पल को फिर से अपने लाइफ में लाना चाहते हैं, ठीक है। ये पर्सन आपको बेहद प्यार करते हैं, शायद आपको ऐसा लग रहा है कि एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे क्योंकि आप लाइफ में देख रहे हो इनकी क्या सिचुएशन है। एक तो पेरेंट्स, उस पर से toxic relationship, third party issue, तो ये पर्सन क्या करे, ये भी एक इंसान है, ठीक है, ये भी एक इंसान है। इसलिए आपको कहा जा रहा है कि थोड़ा वेट कीजिए। देखिए लोग साल साल भर, दस साल, बीस साल, पंद्रह साल, सोलह साल, आठ साल, पांच साल की इंतजार होती है, ठीक है। और आप लोग एक से दो महीने, तीन महीने में करते हो, तो अगर आपने पेशेंस रखा है तो सही है, पेशेंस नहीं रखा है तो फिर आपके लाइफ में भी प्रॉब्लम्स क्रिएट हो सकती है। नहीं तो आपकी इच्छा है डियर, ठीक है, कि आप क्या कर सकते हो। आप, आपकी इच्छा है कि आपको मूव ऑन करना है या वेट करना है, तो ये आपकी दिल इच्छा है कि आप क्या करना चाहते हो, ठीक है। और देखिए ये पर्सन बहुत ज्यादा फाइट कर रहे हैं, ये सिर्फ फाइट कर रहे हैं अपने लाइफ से, अपनी फैमिली से, थर्ड पार्टी से, सिर्फ आपके लिए। ये आपको जता नहीं सकते हैं क्योंकि ना ही आपको एक्सप्रेस कर सकते हैं। ये समझते हैं कि मैं हैंडल कर लूँगा, आपको बोलने से और परेशानी बढ़ सकती है। ये पर्सन कसम कसम में जरूर है डियर, लेकिन चाहत बहुत है। ये आपको बेहद पसंद करते हैं और आपका ख्याल भी रखना चाहते हैं और आपको प्यार भी करते हैं, ये कहना चाहते हैं। आप अपना ख्याल रखिए, टेंशन ज्यादा मत लीजिए, ऐसा आपके पर्सन कहना चाहते हैं। आपके पर्सन आपसे बेहद प्यार करते हैं, एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे हैं तो उनकी गलती नहीं है, क्योंकि ये बात बताकर भी आपके लाइफ में प्रॉब्लम क्रिएट करेंगे, ठीक है। तो ऐसी उनकी एनर्जी, गुस्सा, अग्रेसिव के मूड में आजकल रह रहे हैं आपके पर्सन। इसमें भी मुझे दिख रहा है ओवर थिंकिंग, घर में ठीक से खाना नहीं, किसी से बातचीत नहीं, अगर काम कर रहे हैं तो काम पे निकल जा रहे हैं। अगर लीडरशिप की क्वालिटी है इनमें तो कहीं ना कहीं ये अभी इस वक्त देखा जाए तो स्टेबिलिटी की तरफ बहुत ज्यादा फोकस है, करियर अबंडेंस के ऊपर बहुत ज्यादा फोकस है, लेकिन पीस और शांति जो आप उनके लाइफ में नहीं हो तो कुछ भी अच्छा नहीं चल रहा है इनके लाइफ में डियर, ठीक है। बहुत जल्द आपकी तरफ बढ़ रहे हैं, देखिए बहुत जल्द आपकी तरफ बढ़ रहे हैं, अट्रैक्ट भी आपकी तरफ, क्योंकि यहाँ चाहत की एनर्जी आ चुकी है, ठीक है, किसिंग की एनर्जी आ चुकी है, तो ये आपकी तरफ बढ़ रहे हैं डियर, ठीक है। ये पैशनेट फील कर रहे हैं, ये अब आपसे दूर नहीं रह सकते हैं, क्योंकि देखिए आपको वो कहना चाहते हैं मैं खुद से तुम्हें दूर नहीं जाने दूँगा, चाहे कितना भी वेट करना पड़े।
इस इंसान के पास हो सकते दो चॉइस है, थर्ड पार्टी आ चुकी है, दो चॉइस है, या आपके पास भी दो ऑप्शन हो सकते हैं। डिसीजन आप भी नहीं ले पा रहे हो, डिसीजन वो भी नहीं ले पा रहे, लेकिन इनकी लाइफ की सिचुएशन आप देख रहे हो, ठीक है, कि क्या कुछ चल रहा है इनके लाइफ में, ठीक है। लेकिन सही समय का ये, सही समय का इंतजार ये भी कर रहे हैं, क्योंकि stability, stability, career, job, finance, अच्छी ग्रोथ, सक्सेस और वेटिंग एनर्जी ये आपके लिए, फ्यूचर आपके लिए, सेलिब्रेशन, कमिटमेंट, मैरिज आपसे करेंगे, लेकिन वेटिंग एनर्जी आए। लेकिन इस वक्त चाहते हैं कि उनकी पेन को आप समझे, दर्द उन्हें भी होता है, ठीक है, आपसे दूर जाकर वो भी खुश नहीं है। उन मतलब कहिए तो बहुत के पार्टनर का मैं यहाँ देख पा रही हूँ कि हार्ट चक्रा ब्लॉक है, ठीक है, थ्रोट चक्रा ब्लॉक है, तो ये कम्युनिकेशन नहीं कर पा रहे हैं, उनका हार्ट चक्रा हिल नहीं हो पा रहा है, कुछ ना कुछ प्रॉब्लम क्रिएट हो जा रही है उनके लाइफ में, जो कि पेरेंट्स हैं, कास्ट इशू, धर्म issue, age gap, toxic relation, marriage हो सकता है पहले से मैरिज हो या फिर इनकी मैरिज हो चुकी हो, जहां ये रिश्ता बिल्कुल टॉक्सिक हो चुका है, जहां मेरे व्यूवर्स आपके बारे में जानकारी हो चुकी है, ठीक है, जिस वजह से हो सकता है उन्होंने थर्ड पार्टी ने आपके पार्टनर का कॉल मैसेज देखा हो, आपकी बातें सुनी हो, या फिर जो आपको लेकर इमेजिन करते हैं आपका नाम सुना हो, ठीक है, कुछ इस तरह के ना, जब वो मिस करते हैं तो आपका नाम भी लेते हैं, ठीक है, तो किसी ना प्रकार से ये पर्सन किसी तरह नाम लेते हुए पकड़े गए हैं, इमेजिन करते हुए पकड़े गए हैं, आपका नाम लेकर इमेजिन करना, फील करना, तो ये सब करते हुए आपके पर्सन पकड़े गए हैं, जहां की मुझे लगा है ये थर्ड पार्टी से और ज्यादा फाइटिंग चल रही है कि क्या चाहते हो, क्या है, और आपको भी बहुत अशब्द बोला जा रहा है यहाँ पे। ये बात अगर नहीं कर रहे हैं तो आपको बहुत ज्यादा सोशल मीडिया पे स्पाइक कर रहे हैं, आप पर नजर रख रहे हैं, बस आपको देखने की तमन्ना है, रूबरू चाहते बढ़ रही है, प्यार बढ़ रहा है इस पर्सन को, लेकिन इनका ये किसी न किसी रूप से ये पकड़े गए हैं। लेकिन आपको कह रहे हैं कि जो आप उनके स्ट्रेंथ हो, पावर हो, अब ये आपको कहना चाहते हैं कि आप स्ट्रांग रहो, आप बिल्कुल स्ट्रांग हो, ये सही समय पे ये डिसीजन लेंगे डियर, ठीक है। इसलिए एक्शन लेना तो चाहते हैं लेकिन कभी-कभी कॉम्प्रोमाइज कर रहे हैं, ठीक है। उनको पता है कि आप उनकी खुशी हो, आप उनका लव हो, आप उनकी लाइफ हो, ठीक है, ये उनको पता है। उनको पता भी है कि आप कितना इनको प्यार करते हो, ठीक है। आप जितना खूबसूरती आपकी ऊपर से नहीं होगी जितना आपकी अंदर से खूबसूरती है, आप प्योर सोल हो, ठीक है। आपको उन्होंने भले ही कुछ कहा हो लेकिन उनका नेचर है, ऐसा होता है, लेकिन आप टेंशन मत लीजिए, ठीक है। वो आपसे बेहद प्यार करते हैं, थोड़ा सा गुस्सा, थोड़ा अग्रेसिव है मूड उनका, लेकिन ये झट से मान जाएंगे, मुझे ये भी पता है। आप प्यार से बात करोगे एकदम से झट से ये मान जाएंगे, ऐसी इनकी एनर्जी है। उन्हें पाना है आपको, ठीक है। आपकी तरफ ये बहुत ज्यादा अट्रैक्ट भी फील कर रहे हैं, लेकिन एक स्पिरिचुअल कनेक्शन ये भी फील कर रहे हैं, ठीक है। और कहीं ना कहीं ये आपको मैनिफेस्ट भी कर रहे हैं डियर। देखिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट इनको पीस और शांति है, अबंडेंस है और आप हो, ये तीन चीज ये बहुत ज्यादा मैनिफेस्ट कर रहे हैं, ठीक है। इस वक्त ये बहुत ज्यादा मैनिफेस्ट कर रहे हैं, उनकी नजरों में आप बहुत खूबसूरत हो, इतने खूबसूरत हो कि उसकी गिनती कम है, इसलिए कह रहे हैं मैं खुद से दूर नहीं जाने दूंगा, रह भी सकोगे तुम कैसे मुझसे होके जुदा, देखिए, दो चॉइस यहाँ पे है आपके पर्सन का, ठीक है? देखिए, ये सब, सबको मतलब अच्छी तरह रिस्पॉन्सिबिलिटी निभाते हैं, सबको सबकी देते हैं, बट इनकी जो फीलिंग्स है, जो इनकी चाहत है, जो इनकी ज़रूरत है, कोई इनको क्यों नहीं समझ रहा। बस यही चाहते हैं, पेरेंट्स से भी फाइटिंग, थर्ड पार्टी से भी फाइटिंग, हर तरह से इनके लाइफ में फाइटिंग चल रही है। बहुत पैशनेट फील कर रहे हैं पर्सन, बहुत मिस कर रहे हैं। देखिए, आपके साथ गलत हुआ है, ठीक है, बहुत कुछ सोचते ही पर्सन आपके साथ गलत हुआ है, आपके साथ इन्होंने बहुत अच्छे अच्छे टाइम स्पेंड किए, बहुत अच्छे लाइफ को एंजॉय किया है, ठीक है, सेलिब्रेट किया है, घूमा है फिरा, मस्ती मजा, आपने हर कुछ दिया इन्हें, लेकिन आपके साथ गलत हुआ है। अब सही होगा, ये चाहते हैं आपको जस्टिस देना कि अब सही होगा, लेकिन थोड़ा सा पेशेंस रख लीजिए, आप स्ट्रांग रहिए, आपके पर्सन कहना चाहते हैं। इस वक्त मान जाइए, उनको मौका दीजिए, और वो जानते हैं कि आप उनकी जिंदगी हो, आप उनकी लाइफ हो, आपकी फिगर, आपकी पर्सनालिटी, आपका लुक, आपका फैशन जो है, मतलब इनको बहुत पसंद आता है, ठीक है, आपके अंदाज, आपकी हेयर, ये सब इनको बहुत पसंद आता है। लेकिन वो कहना चाहते हैं कि इग्नोर आप उनको मत कीजिए, प्लीज उनको आप समझिए, आप उनकी लाइफ हो, ये कहना चाहते हैं। आपको बेहद पसंद करते हैं, मैं सो नहीं पाता हूं, मैं सो नहीं पाता हूं, ये आपसे कहना चाहते हैं। चाहत, प्यार बढ़ रहा है डियर। और यहाँ पे डियर, यहाँ पे दिख रहा है ट्रैवलिंग, तो बहुत लोग के पर्सन ट्रैवलिंग कर रहे हैं, आजकल ट्रैवल बहुत आ रहा है डियर। तो आपके पर्सन आपके तरफ आ रहे हैं या फिर आप मिलने जा रहे हो। ट्रैवल की एनर्जी मुझे बहुत स्ट्रांग दिख रही है, या फिर कोई अब्रॉड से आ रहा है या फिर इंडिया से अब्रॉड जा रहा है, ये भी हो सकता है, या फिर सिटी अलग हो, लेकिन हो सकता है एक दूसरे से मिलने आप लोग आ रहे हो या जा रहे हो, ठीक है। तो चाहत बहुत बढ़ रही है। देखिए, उन्होंने सोचा है, समझा है, तभी ये एनर्जी निकल कर आई है, क्योंकि आपके साथ गलत हुआ है तो ये सही ये भी करेंगे और अपनी बातों को सोच समझकर बोलेंगे। अब ये भी सोचा इन्होंने, खुद को कंट्रोल करेंगे, लेकिन आप बहुत खूबसूरत, लेकिन आप गुस्सा मत होना, अग्रेसिव मत होना, ये आपके पर्सन कहना चाहते हैं कि पहले से इनके लाइफ में इतनी सारे प्रॉब्लम है, अब और नहीं। लेकिन ये थोड़ा वेट कराएँगे, लेकिन ये आपके साथ ही आगे जाना चाहते हैं डियर, ठीक है। देख रहे हो, काफी पैशनेट एनर्जी है, प्यार की एनर्जी है, लेकिन ये आपके लिए लड़ रहे हैं डियर, ठीक है। ये पर्सन आपके लिए लड़ रहे हैं और आपके साथ ही मैरिज करना चाहते हैं। मतलब कि देखिए, ये पूरा फ्यूचर आपके साथ देख रहे हैं, आप उनकी लाइफ हो, आप उनकी जिंदगी हो, ये कहना चाहते हैं। सो नहीं पा रहे। सबसे बड़ी बात, ये पर्सन ना कभी-कभी नींद में भी हो सकता है कि कुछ ऐसे बोल जाते हैं कि बगल वाला इंसान भी सुन लेता है और ये फंस जाते हैं। तो कहीं ना कहीं आपको कहना चाहते हैं कि आप अपना ख्याल रखें, ठीक है, और वो आपसे मिलकर आपको पाकर ही खुद को कंप्लीट महसूस करते हैं और आपकी जगह कोई नहीं ले सकता, ठीक है। रह भी सकोगे तुम कैसे हो के मुझसे जुदा। डियर, बहुत अच्छी एनर्जी आई है, चैनल सॉन्ग है तो जरूर सुनिएगा।
बहुत अच्छी एनर्जी, बहुत अच्छी फीलिंग्स है। तो ये गाना ज़रूर सुनिएगा, ये गाना मैं भी सुनने जा रही हूँ, ठीक है? अब ये गाना मैं भी सुनूँगी और बहुत अच्छे, बहुत बहुत अच्छे सॉन्ग है। इस गाना को सुनिए, आपके पार्टनर की एनर्जी आपको मिल जाएगी। क्या एनर्जी है, क्या चाहत है, क्या पैशनेट एनर्जी है, क्यों, क्या कनेक्शन है आपका, इस गाने के थ्रू आपको पता चलेगा। ढल जाएँगी दीवारें, बहुत अच्छा। मैं अभी सुनूँगी उसको गानों को, ठीक है डियर? आप लोग भी सुनो, ठीक है, एंजॉय करो, लेकिन गुस्सा मत हो, अग्रेसिव मत हो। मेरे कुछ बार मैं देख रही हूँ कि आप अग्रेसिव मोड में हो, फाइट करने के मूड में हो, तो यहाँ पे कंट्रोल करना है आपको। ये गाना सुन लेना, ठीक है, जो गाना मैंने बोला इससे गुस्सा आपको नहीं आएगा। ये गाना आप सुन लेना, अगर फाइटिंग की एनर्जी, गुस्से की एनर्जी है, निगेटिव ज्यादा सोच रहे हो, तो ये गाना आप जरूर सुन लेना, है ना। और सुनने के बाद उनकी फीलिंग को समझना कि वो आपसे क्या कहना चाहते हैं, ठीक है। जो कहना चाहते हैं आपको फील हो जाएगा और खुद को आप बैलेंस कर लोगे, ठीक है। चलिए, तो ये थी आपके पार्टनर की ट्रू फीलिंग्स, उनकी करेंट एनर्जी, उनका मैसेज आपके लिए। यार मुझसे पर्सनल रीडिंग लेना हो तो मेरे email आईडी पे कांटेक्ट कीजिए। Email आईडी में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होते हैं और पर्सनल सेशन के चार्ज होते हैं। मैं सोलमेट जर्नी ट्विन जर्नी की कोच हूँ, गाइडेंस भी दूँगी, एनर्जी चेक भी करूँगी और अगर चाहे तो आप मेडिटेशन, हीलिंग या आप एनर्जी चेक कुछ भी करा सकते हो, ठीक है। गाइडेंस भी ले सकते हो, आप कौन हो क्या हो, तो ये सब आप जानकारी ले सकते हो। उसके लिए आप, आपको बुकिंग करानी होगी। बुकिंग कराने के लिए पहले आप मेरे Email आईडी पे कांटेक्ट कीजिए, Email आईडी पे सारा डिटेल्स दीजिए, आप कहाँ से, अब्रॉड से हो, इंडिया से हो, वो भी आप मुझे डिटेल्स दें और उसके बाद आप बुकिंग करा सकते हो, लेकिन पर्सनल रीडिंग के चार्ज होते हैं, ठीक है डियर। ये है कलेक्टिव रीडिंग, ठीक है। चलिए, God bless you and thank you.